दूसरा मतलब एल एन में वन प्लस ए लिखने की बजाय से अगर मैं केवल ए बोलूँ तो फिर वो वन को जाना चाहिए। इस वाले केस में क्या है, ए जीरो को जा रहा है तो ये जो पूरा आर्ग्यूमेंट है वो कहाँ जा रहा है, वन को। अगर मैं इस पूरे आर्ग्यूमेंट को ही ए बोल दूँ तो फिर बस थोड़ा सा चेंज हो जाएगा। मतलब लॉजिकली तो वही है, लॉजिकली तो अभी भी ऐसे लिखेंगे if present in product form of entire expression and if a is turning towards 1 then ln a can be replaced with a minus 1, मतलब आर्ग्यूमेंट माइनस 1, अगर लॉग का आर्ग्यूमेंट 1 को जा रहा है तो। ठीक है, I hope you got it. तो क्वेश्चन कर लेते हैं, से limit x is turning towards 0 1 minus cos 3x into say e raised to power 2x minus 1 upon say tan inverse 5x and sin square 2x। मान लीजिए ये क्वेश्चन है, ये ठीक है। X अगर जीरो को जा रहा है तो चेक कर सकते हो चारों ही टर्म जीरो को जा रहे हैं। ठीक है, तो अब क्या क्या करें, मारो shortcut, limit x is turning toward zero, ये पूरा प्रोडक्ट फॉर्म में है पहला कंडीशन। दूसरा थ्री एक्स जीरो को जा रहा है क्योंकि एक्स जीरो को जा रहा है, ठीक है, हो गया। तो क्या करें, इस पूरे को हटा के आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट थ्री एक्स है इस वाले केस में, कॉस के अंदर जो लिखा है आर्ग्यूमेंट का स्क्वायर बाई टू, टू स्क्वायर के बाहर है, ऐसा नहीं कि आर्ग्यूमेंट बाई टू का स्क्वायर नहीं, आर्ग्यूमेंट का स्क्वायर बाई टू है। ये तो पहला टर्म हो गया। दूसरा ये भी e raised to power a minus one वाले फॉर्म में जहाँ पे ये जीरो को जा रहा है, प्रोडक्ट फॉर्म में भी है, तो उसको भी उड़ा के क्या लिख सकते हैं, केवल two x whole divided by tan inverse product form में पहला चीज, दूसरा जीरो को जा रहा है तो केवल फाइव एक्स। इसको साइन इनवर्स टू एक्स को तो ऐसे लिख सकते हैं sine two x into sine two x, ठीक है। ये साइन जीरो को जा रहा है, सॉरी ये टू एक्स जीरो को जा रहा है और ये प्रोडक्ट फॉर्म में है, तो ये साइन हट जाएगा, सेम लॉजिक से ये साइन हट जाएगा, तो अब आ जाएगा two x into two x, ये आंसर आ गया। ठीक है, अब क्या क्या कैंसिल हो गया, एक्स का स्क्वायर और एक एक्स, एक्स क्यूब न्यूमरेटर में हो गया और एक दो तीन डिनोमिनेटर में हो गया। ठीक है, इस टू से ये टू कैंसिल कर दिया, तो अब ऊपर क्या बचा, थ्री स्क्वायर, डिनोमिनेटर में क्या बचा, five into two into two, तो this is nine upon twenty, ये आंसर हो गया नाइन अपॉन ट्वेंटी, यही आंसर हो गया इस क्वेश्चन का। ठीक है, और देख लिया क्वेश्चन टू से limit x is tending towards मान लिया two, e raise to power x minus e raise to power two into से ln x by two whole divided by cos x square minus four minus cos x minus two। ठीक है, ये क्वेश्चन है। अब सॉल्व किया इसको, this is equals to limit x is tending towards two. सबसे पहली बात, इसको डायरेक्टली हटा सकते हैं क्या? ऑफ कोर्स नहीं हटा सकते, क्योंकि ये तो स्टैंडर्ड फॉर्म में है ही नहीं। स्टैंडर्ड फॉर्म तो e raise to power x minus आगे वन होता है, ये तो और ही कुछ लिखा है, तो उसका तो सवाल ही नहीं उठता कि हम डायरेक्टली हटा दें। तो क्या करें, वो हमने एक्सपोनेंशियल limits में डिस्कस किया था कि कहीं पे भी अगर e raise to power a minus e raise to power b जैसी चीज़ होगा तो इसको बाहर निकाल दो। तो यहाँ पे हमने क्या किया, ई स्क्वायर को बाहर निकाल दिया और e raise to power a minus b होता है, ए अपॉन बी नहीं होता, तो ये हो गया। ठीक है, इन टू पहला। दूसरा, लॉग के टर्म को हटा सकते हैं, बिल्कुल हटा सकते हैं। क्यों? क्योंकि अगर x दो को जा रहा है तो x by two कहाँ जाएगा, टू अपॉन टू वन को जाएगा, तो लॉग का आर्ग्यूमेंट वन को जा रहा है। ठीक है, तो लॉग के पूरे आर्ग्यूमेंट की बात करें, अगर वो वन को जा रहा है तो लॉग हटा सकते हैं। अभी बोला है जस्ट ऊपर ये, ठीक है, इससे जस्ट ऊपर हमने यहाँ पे बोला है कि अगर आर्ग्यूमेंट वन को जा रहा हो तो लॉग को, सॉरी लॉग को हटा के आर्ग्यूमेंट माइनस वन लिख सकते हैं, तो हमने कर दिया यहाँ पे, सॉरी इसको हटा के हमने कर दिया आर्ग्यूमेंट, आर्ग्यूमेंट कितना है लॉग का, एक्स बाई टू, तो आर्ग्यूमेंट माइनस वन। ठीक है, अब इस पे आगे कॉस को हटा दें क्या? कॉस को ऐसे हटाने का सवाल ही नहीं उठता, कॉस कभी ऐसे हटेगा नहीं, वो तो वन माइनस कॉस होना चाहिए पहला चीज़ तो। दूसरा, अगर मान लिया साइन भी लिखा होता, कॉस के साइन लिखा होता तो भी साइन नहीं हटता, क्योंकि ये प्रोडक्ट फॉर्म में नहीं है, इसके आगे तो माइनस समथिंग और लिखा है। ठीक है, पहला चीज़ तो हमने क्या बोला कि कॉस हटेगा ही नहीं, और दूसरा चीज़ हमने क्या बोला कि अगर साइन लिखा होता तो भी वो नहीं हटता क्योंकि ये प्रोडक्ट फॉर्म में नहीं। ये ठीक है। कॉस क्यों नहीं हटेगा? क्योंकि वन माइनस कॉस ए में से एक पूरा टर्म हटता है, केवल कॉस अकेला नहीं हटता, वन माइनस भी साथ में होना चाहिए तभी वो इनडिटर्मिनेट फॉर्म बनता है। ठीक है। अब कोई बच्चा बोले कि चलो ऐसे कर ले, one minus cos x minus two minus one minus cos x square minus four. कोई होशियार बच्चा अगर बोले कि चलो ऐसे लिख लेते हैं, ये ठीक है, एक जोड़ दिया और एक घटा दिया तो ये वन वन कैंसिल हो जाएगा इस माइनस की वजह से, यहाँ से और यहाँ से, और बचा हुआ टर्म वापस ये लिखा गया। अब वो बोले कि अब तो लिखा गया वन माइनस कॉस ए, अब इसको हटा दें, तो ऑफकोर्स नहीं हटा सकते। क्यों नहीं हटा सकते? क्योंकि ये प्रोडक्ट फॉर्म में है ही नहीं, इसके इसकी जगह x minus two का आर्ग्यूमेंट का स्क्वायर बाई टू नहीं लिख सकते। क्यों नहीं लिख सकते? क्योंकि ये प्रोडक्ट फॉर्म में नहीं है, इसके आगे तो आगे माइनस वाइनस करके भी बहुत कुछ लिखा हुआ है, तो ये भी चीज फेल हो जाएगा। ठीक है, तो फिर क्या करें? अरे डायरेक्टली कुछ नहीं कर सकते, तो फिर हमने पढ़ लिया क्या लिखा है, cos A cos something minus cos something ऐसे लिखा है। तो ये पढ़ते ही हमें कौन सा फॉर्मूला याद आना चाहिए, कौन सा फॉर्मूला याद आना चाहिए? वो फॉर्मूला है cos A minus cos B का, sorry cos A minus cos B का। तो वो वाला फॉर्मूला लिखा, वो कितना आ जाएगा, टू कॉस माइनस कॉस होता है तो साइन साइन होता है, एक बार तो साइन जोड़ के by two, x square minus four plus x minus two by two, और एक बार साइन के अंदर घटा के बाई टू, घटा के डी माइनस सी होता है तो पहले एक्स माइनस टू लिखना पड़ेगा, x minus two minus x square minus four by two, ऐसे हो गया। ये बहुत लेंदी क्वेश्चन लग रहा है बट वो इलस्ट्रेट करने के लिए लेने हैं, ठीक है। एक ही क्वेश्चन में बहुत सारे टर्म इसलिए लिखा है मैंने अपने आलस की वजह से, ताकि बार बार एग्जाम्पल ना लेना पड़े, लॉजिक समझ में आना चाहिए। Limit x is turning towards two, अब आ जाओ ई स्क्वायर का क्या करें, कुछ भी नहीं करना है, वो तो बेचारा वैसी कांस्टेंट है, लिखा रहने दिया उसको तो। फिर दूसरा टर्म क्या आया, अब ये जो दूसरा टर्म है ना, e raise to power x minus two नीचे माइनस वन, इसमें क्या है कि ये जो ऊपर एक्स माइनस टू है ये वाला टर्म, कलर चेंज कर लेते हैं, ये वाला जो टर्म है ये अब जीरो को जा रहा है, और ये जो पूरा टर्म है ये प्रोडक्ट फॉर्म में है, तो इसलिए इस पूरे को हटा के ए लिख सकते हैं। तो इसलिए अब क्या कर सकते हैं, ए ये है, इस पूरे टर्म को हटा के, इस पूरे टर्म को हटा के e raise to power a minus one को हटा के ए लिख दिया, ठीक है। ये क्या है, कुछ भी नहीं, एलसीएम लेके ऐसे लिख दिया इसको, ये तो पहले से सही लिखा हुआ है, सॉरी।
हाँ ये हो गया क्वेश्चन, ये ठीक है। ये तो न्यूमरेटर लिखा गया, अब ये डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर दो लिखा है उसको ऐसे लिखा रहने दिया। अब ये जो साइन है इसका आर्ग्यूमेंट कहाँ जा रहा है, अगर x दो को जाएगा तो ये भी जीरो को जाएगा, ये भी जीरो को जाएगा, तो ये पूरा आर्ग्यूमेंट तो जीरो को जा ही रहा है, ठीक है। तो इस साइन को अब हटा सकते हैं क्योंकि ये पूरा आर्ग्यूमेंट जीरो को जा रहा है, पहला चीज, और दूसरा ये पूरे एक्सप्रेशन के प्रोडक्ट फॉर्म में, तो उड़ा दिया ये साइन, हटा दिया, तो ये आ जाएगा x square minus four plus x minus two upon two. अब दूसरे साइन पे आ गए, इस साइन का जो आर्ग्यूमेंट है उसमें भी ये भी जीरो को जा रहा है, ये भी जीरो को जा रहा है, तो इसमें भी ये पूरा जीरो को जा रहा है, साइन का टर्म प्रोडक्ट में प्लस ये पूरा टर्म जीरो को जा रहा है, तो इसमें भी साइन को हटा दिया क्योंकि प्रोडक्ट फॉर्म में पहला चीज और दूसरा जीरो को जा रहा है, तो इसमें भी ऐसे लिख दिया, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कन्वर्ट हो गया। अब क्या करें, एक दो तीन चार, चारों cancel. This is equals to limit x is tending towards two e square into x minus two का होल स्क्वायर, न्यूमरेटर एक टर्म ये और एक टर्म ये, होल डिवाइडेड बाई डिनोमिनेटर में इसमें से और इसमें से एक x माइनस टू कॉमन ले सकते हैं, बिल्कुल। यहाँ पे बच गया x plus two plus one, वो हो गया x प्लस थ्री इंटू, इन दोनों में से में से भी ऐसे ही किया, एक x माइनस टू कॉमन ले लिया और ये बन गया one minus one minus x plus two, ऐसे बचा ये। शुरू में तो क्वेश्चन देखने में बड़ा डरावना लग रहा था ये, बट अगर हमने जो अभी बताया उससे अगर एक एक स्टेप सेव कर पाए तो फिर ये अब ऐसे अच्छी सी फॉर्म में आ गया, ये ठीक है। अब x माइनस टू का स्क्वायर ये और ये कैंसिल कर दिया क्योंकि x दो को जा रहा है, यही फैक्टर है जिसकी वजह से जीरो को जा रहा है टर्म, जीरो बाई जीरो का फॉर्म इसी की वजह से। जब ये कैंसिल हो गया तो बस खत्म हो गया, बाकी आंसर आ गया। ये कितना हो गया ई स्क्वायर, x अगर दो को जाएगा तो ये कहाँ जाएगा, अब इनडिटर्मिनेट फॉर्म बचा ही नहीं तो वैल्यू रख सकते हैं अब तो सीधा सीधा। x अगर दो को जाएगा तो ये जाएगा फाइव को, x अगर दो को जाएगा तो दो और दो चार में से एक गया तीन, तो माइनस थ्री। तो इतना सब कर करा के हमारा आंसर फाइनली ये आया। I hope तुम्हें समझ में आया होगा, नहीं आया तो वापस करो, रिवाइंड एंड दोबारा देखो।